उसका मेरा नाम दिपान शुक्वर है आप इस वक्त जेजेन न्यूज देख रहे हैं ये हल्दवानी पर आज परिवर्तन यात्रा जो कॉंग्रेस पार्टी द्वारा रखी गई है इसे कवर करने के लिए मुझे उत्राखंड परिवहन निगम की बस पर चड़ना पड़ा क्य सड़के पूरी तरह से जाम है ये एक भारी जन सैलाब का आप कह सकते कॉंग्रेस पार्टी का जहां पर डल बल दिखाने की बात आती है वहां पर कॉंग्रेस पार्टी के बहुत सारे कारिकरता जहां तक आपकी नजर जा रही है आप देख पा रहे होंगे कि यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से लोग यहां पर जमा हुए हैं परिवर्तन यात्रा के लिए जाकिया निकाल रहे हैं और ये ये मंजर ये मंजर बड़ा वकतनाख है आसिम जोडन आपको लगतार दिखा रहे हैं और ये लंबा जाम के बाद एक बार हम हलवानी के तरफ मिला है जाम से अब थोड़ा मिला है लेकिन फिर देखिए आप एक तरफ जहां जाम खत्म हुआ वहीं दूसरी तरफ फिर से युवाओं का दल निकल आया है जहां पर कॉंग्रेस की परिवर्तन यात्रा चल रही है परिवर्तन यात्रा कॉंग्रेस पार्टी के नारे लगा जा रहे हैं भारी संख्या पर आप देख सकते हैं जहां तक आपकी नजर जाए वहां तक कांग्रेस के कारी करता फैले हुए हैं यह दलबल का प्रडर्शन कांग्रेस के कारी करता उंद के द्वारा किया जा रहा है ना ही किसी के सिर पे हेलमेट है और ना ही किसी के मुह में मा कोरोना तो जैसे अस्पताल की छुट्टी में गया है गाजे बाजे के साथ एक भारी जनता का आक्रोस आप यहां पर देख सकते हैं भारी आक्रोस यह है जनसलाब कॉंग्रिस पार्टी के नारे आप देख सकते हैं जे जे एन न्यूज की एक्सक्लूजिव तस्वीरे हम आप को दिखा रहे हैं जहां पर काफी संख्या में लोग मौजूद हैं यह हल्वानी का नजारा है यह बरेली रोड का नजारा है आप देखिए मेरे दाहीने तरब देखिए यहां पर पिकप पर यहां जीप पर कॉंग्रेस के भारी कारी करता मौजूद है ललित जोशी जो की अपना प्रदर्शन कर रहे हैं ललित जोशी कॉंग्रेस के एक कद्दावर्द नेता जो की दलबल के साथ परिवर्तन रैली पे शामिल हो रहे हैं यह जीजेन न्यूज की एक्स्क्लूजिव तस्वीर हैं सबसे पहले जीजेन न्यूज पे हम आपको दिखा रहे हैं यह कॉंग्रेस की परिवर्तन रैली है यहां कुछ महिलाएं मेरे बाही तरफ कुछ महिलाओं को आप देख सकते हैं जिनके हाथ पे डॉक्टर इंद्राहिदेश अमर रहे के बैनर लटके हुए हैं और वो लोग स्वागत कर रहे हैं परिवर्तन रैली में शामिल होने वाले न कंदित पर मौझूद हैं काफी संख्या पर यहां लोग मौझूद हैं कॉंग्रेस के कारिकरता यहां पर मौझूद हैं एक्सक्लिव तस्वीर आप देख सकते हैं सबसे पहले सबसे पहले जेजीन न्यूज की एक्सक्लिव तस्वीर आप तक पहुच रही हैं जहां पर सेलाब के बाद एक तरह परिवर्तन रैली का स्वागत क्या जा रहा है कॉंग्रेस के कारिकरताओं के द्वारा हमें कॉंग्रेस पार्टी के कारिकरताओं जो यहां उतरे हुए हैं जो स्वागत कर रहे हैं उनसे किसी भी परकार का वो नहीं है लेकिन शिकायत सिर्फ और सिर् पर हेलमेट है किस कोरोना के टाइम पर ना इनके मुह पे मास्क है ना सोशल डिस्टेंसिंग है ना हेलमेट है और इतना बड़ा जनसेलाब एक बार फिर से कोरोना को दस्तक ना दे ये जनसेलाब है जो कॉंग्रेस पार्टी के द्वारा रखा गया था